दोस्तों, मैं आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ Acute Kidney Injury. ये आपका पार्ट है अपन मेडिसिन के अंदर नेफ्रोलॉजी पार्ट का। तो पहले वीडियो हमने, इससे पहले वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि जो नेफ्रोलॉजी के अंदर हमने हमें क्या क्या पढ़ना है। तो हमने तो इसमें से एक पार्ट आता है आपका Acute Kidney Injury, वो इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। और इसके अंदर मैं बता देता हूँ आपको पहले क्या क्या डिस्कस करने वाले हैं कि Acute Kidney Injury को आपको क्रोनिक Kidney Injury को कैसे डिफ्रेंशिएट करना है, कैसे पता चलेगा, क्राइटेरिया क्या होता है Acute Kidney Injury के, etiology, prerenal cause, renal cause, post renal cause, ठीक है, approach to A K I, acute kidney injury और मैनेजमेंट। ये पांच चीज़ें हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ और बहुत आसानी से और बहुत सिंपल तरीके से मैं डिस्कस करूँगा। तो पहला आता है आपका, हम कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे एक्यूट या क्रोनिक है। तो इसके लिए हमें पता होना चाहिए कुछ डिफरेंस। डिफरेंस क्या होता है कि जब भी, जब मैंने लास्ट वीडियो बनाई थी तब मैंने बताया था कि कुछ आपके असेसमेंट मेथड होते हैं, तो उनमें से एक मेथड होता है आपका यूएसजी। यूएसजी में क्या करता है, किडनी यूरेट्रो ब्लैडर के यूएसजी से क्या पता चलता है कि एक्यूट है या क्रोनिक है, ठीक है। तो मेन आपका इसमें रोल आता है यूएसजी का। तो यूएसजी करते हैं तो आपका कोर्टिको मेडुलरी डिफ्रेंशिएशन होता है, वो आपका प्रिजर्व रहता है ए के आई के अंदर और लॉस्ट होता है क्रोनिक के अंदर। ये से आपका मेन, मेन पॉइंट है। उसके बाद size of kidney. Size of kidney आपका एक्यूट के अंदर नॉर्मल रहती है या इलाज रहती है, और जो क्रोनिक होता है उसके अंदर आपका श्रिंक कर जाती है, मतलब छोटी हो जाती है। उसके बाद कास्ट। कास्ट क्या होते हैं कि कुछ प्रोटीन होते हैं और उनके साथ कुछ और मिलके आपका डब्ल्यू बी सी हो सकती है, आर बी सी हो सकती है, वो कास्ट बनाती हैं। तो इसके अंदर आपको मोस्ट कॉमन कास्ट मिलेगी हाइलाइन, हाइलाइन, और ये आपका इसके अंदर होता है ब्रूड या वैक्सी, ठीक है। ये डायरेक्ट एम सी क्यू आता है आपका कि कौन सी कास्ट कौन सी किसके अंदर मिलता है। तीनों डिफरेंस कैसे कैसे, एनीमिया इसके अंदर कॉमन है, इसके अंदर कॉमन है। और जो आपका प्लाज्मा ऑस्मोलिटी और यूरिन, यूरिन ऑस्मोलिटी होता है ना, वो आपका क्रोनिक के अंदर सेम रहता है, लेकिन जो एक्यूट मतलब अभी जस्ट अभी हुआ है उसमें आपका या तो कंसनट्रेटेड होगा या डाइल्यूट होगा, डिपेंड ऑन द इटियोलॉजी कि कौन सा क्या कोज है उसकी वजह से डिफरेंट करेगा, लेकिन सेम नहीं रहेगा। और मेटाबॉलिक बोन डिजीज इसके अंदर नहीं प्रेजेंट होती है, इसके अंदर प्रेजेंट होती है, ठीक है। तो ये हमारा पहला पार्ट था कि हम क्रोनिक और एक्यूट को कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे। सेकंड था हमारा दोस्तों क्राइटेरिया। क्राइटेरिया मतलब क्वेश्चन कैसा आता है कि इनमें से कौन सा क्राइटेरिया है या नहीं है Acute Kidney Injury को डायग्नोसिस करने के लिए। तो तीन चीज़ें हमें पता होना चाहिए इसके लिए। पहले आती है दोस्तों जो आपका kidney disease improving global outcome guideline है, ठीक है, कडिगो। ये आपका डायरेक्ट एमसीक्यू आता है कि इसके लिए कौन से आपके साथ यू क्लासिफिकेशन या गाइडलाइन यूज़ की जाती है for defining acute kidney injury. तो इसमें से तीन में से यदि एक भी होगा तो वो आपका हम बता कह सकते हैं कि ये केस है Acute Kidney Injury का। तो पहला पॉइंट आता है यूरिन यूरिन आउटपुट। यदि आपका output less than five M L per K G per hour for six consecutive hour, मतलब क्या है कि आपका लास्ट छः घंटे में आप हॉस्पिटल कोई पेशेंट आया है तो उसका out urine output less than five point five M L per K G per hour के हिसाब से होना चाहिए मिनिमम छः घंटे के लिए, लास्ट सिक्स आवर के लिए। सेकंड आता है दोस्तों सीरम क्रिएटिनिन भी बढ़ा हुआ होना चाहिए। वो कैसे, वो उसका क्या क्राइटेरिया, कितना बढ़ा हुआ होना चाहिए, डायरेक्ट एमसीक्यू आता है पॉइंट थ्री एम जी, ये पॉइंट फाइव था, ये पॉइंट थ्री है। तो from base line within forty eight hour, जो serum creatinine last forty eight hour में पॉइंट थ्री बढ़ जाना चाहिए जो आपका बेस लाइन लेवल है। और इसको हम कैसे याद कर सकते हैं, point five into point three, पाँच तीन पंद्रह, तो one point five. Serum creatinine one point five कितना होना चाहिए, बेस लाइन से बड़ा होना चाहिए विद इन सेवन डेज़। ये तीन क्राइटेरिया इनमें से कोई भी दिए होता है तो हम कह सकते हैं कि ये केस है Acute Kidney Injury का। और क्रोनिक के हम क्या होता है, documented renal disease for more than three month, ये हमें इसका क्राइटेरिया पता होना चाहिए, इसका क्राइटेरिया पता होना चाहिए। तो हमने सेकंड पॉइंट भी पॉइंट भी आपके साथ डिस्कस किया क्राइटेरिया। तो हम थर्ड थर्ड पॉइंट पे चलते हैं, इटियोलॉजी। इटियोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट आती है आपकी कि इनमें से कौन सी इटियोलॉजी आपका वो होता है। इटियोलॉजी इटियोलॉजी को समझने से पहले आपको पता होना चाहिए दोस्तों कि मेन जो कम होता है Acute Kidney Injury के अंदर वो होता है जी एफ आर। जी एफ आर आपका मेनली तीन चीज़ पे डिपेंड होता है, रीनल ब्लड फ्लो मतलब प्री रीनल कोज किडनी से पहले, उसके बाद किडनी कंपोनेंट। किडनी कंपोनेंट क्या होते हैं दोस्तों, दो होते हैं, एक ग्लोमेरुलस, एक आपका ट्यूबुलर इंटरस्टिशियम। ये आपका दोनों आपका मेनली क्या होते हैं, इनको इंट्रिंसिक कोज कहते हैं, रीनल कोज कहते हैं या नेफ्रोपैथी कहते हैं। उसके बाद किडनी के बाद आता है collecting collecting system. Collecting system आपका होता है पोस्ट रीनल कोज, ठीक है। ये तीन मेनली तीन कोज होते हैं दोस्तों आपका। आप इटियोलॉजी किसके लिए, आपका Acute Kidney Injury के लिए। इनमें हम फर्दर डिवाइड करें तो प्रीरिनल कोज में क्या हो सकता है दोस्तों। प्रीरिनल कोज क्या होता है, मतलब जो ब्लड फ्लो पे डिपेंड करता है, वो एक उसका मैकेनिज्म होता है auto regulatory mechanism of maintain perfusion, ठीक है। ये आपका फिजियोलॉजी के अंदर पढ़ाया जाता है नॉर्मली, लेकिन हम यहाँ भी डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि कोरिलेशन के लिए और आपको अच्छे अंडरस्टैंडिंग के लिए। तो पहला जो पॉइंट आता है इसके अंदर कि हमें जैसे पता है कि एफरेंट एट्रियोल होते हैं, इफरेंट एट्रियोल होत-, एट्रियोल होते हैं और कैपिलरी होती हैं। तो एफरेंट एट्रियोल पे जो रिफ्लेक्स हम का काम करता है वो होता है मायोजेनिक, और सेकंड जो होता है ट्यूबुलो ग्लोमेरुलर फीडबैक। ये आपका ट्यूबुलर नाम से पता चल रहा है कि ग्लोमेरुलर और ट्यूबुलर दोनों के बीच का रिफ्लेक्स फीडबैक है। और तीसरा है आपका एंजियोटेंसिन मीडिएटेड। ये आपका कब कहाँ पर एक्ट करता है, इफरेंट पे। ये दोनों कहाँ पर करते हैं, एफरेंट एट्रियल पे। ये होता है मेडिएटेड बाय प्रोस्टाग्लैंडिन। ये यदि प्रोस्टाग्लैंडिन आपका कौन से इनहिबिट करते हैं, एनसेड होती हैं ड्रग, वो आपका इनको इनहिबिट कर देगा, जिससे परफ्यूजन कम हो जाएगा, इंजरी हो सकती है। इसको कौन करता है, किसके थ्रू होता है, सोडियम नाइट्रोक्साइड। और इसको कौन इनहिबिट करता है, साइक्लोस्पोरिन। और ये आपका इसको वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन करता है, इनहिबिट कौन करता है इसको, एसी इनहिबिटर और ए आर बी इनहिबिटर, ठीक है। तो इन ये तीन ड्रग हैं, ये आपका पेरिनल कॉज होती हैं जो Acute Kidney Injury के अंदर, ये हमें पता होना चाहिए। जो बाकी अलग बाकी जो इसके कॉज हैं वो कैसे हमें समझना है कि समझ लीजिए कि पहले जो कॉज हैं कि रीनल ब्लड फ्लो है वो आपका वॉल्यूम कम हो, हाइपोवॉल्यूमिया, कार्डियोजेनिक शॉक का ब्लड पंप नहीं कर पा रहा हो हार्ट, आप सेप्टिक शॉक हो सकता है और ड्रग हो सकता है। ड्रग हमने अभी डिस्कस की हैं चारों, ठीक है। तो ये मेन आपका प्रीरिनल कॉज है। तो अब हम चलते हैं सेकंड पे। सेकंड मतलब रीनल। रीनल में आपके क्या हो सकते हैं, एक तो ग्लोमेरुलर, एक आपका ट्यूबुलर, एक वस्कुलर। वस्कुलर मतलब जो आपका वस्कुलर में क्या हो सकता है, वस्कुलाइटिस हो सकता है, आपका मैलिग्नेंट हो सकता है, मैलिग्नेंट हाइपरटेंशन हो सकता है। मेनली दो हैं आपका ग्लोमेरुलस। ग्लोमेरुलस में आपका होता है, ग्लोमेरुलस में यदि कोई प्रॉब्लम होती है तो उसे बोलते हैं हम एक्यूट ग्लोनेफ्र-, ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस, ठीक है। जिसमें आ-, हम पैथोलॉजी के अंदर पढ़ते हैं दोस्तों कि वो कौन से टाइप की हो सकती हैं। आपका वो ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस आपका जो पोस्ट स्ट्रेप्टोकोकल हो सकती है, जो डिफरेंट कॉज हो सकते हैं, आपका गुड पास्चर, ये आपके जा-, बहुत सारे आते हैं नेफ्राइटिस। हम पढ़ते हैं कि जो ग्लोमेरुलर डिजीज़ होती है वो नेफ्राइटिक और नेफ्रोटिक में आती हैं। जो नॉर्मली नेफ्राइटिक डिजीज़ हैं वो आपके Acute Kidney Injury में प्रोग्रेस करते हैं नॉर्मली, ठीक है। तो सेकंड जो आता है वो आता है आपका ट्यूबुलो इंटरस्टिशियल। ट्यूबुलो इंटरस्टिशियल में दोस्तों जैसे हमने फर्स्ट वीडियो में डिस्कस किया था कि जो रीनल कॉज हैं, रीनल कॉज के अंदर दो आते हैं, ट्यूबुलो इंटरस्टिशियम और ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस। इसका मेजर पोर्शन होता है आपका ट्यूबुलो इंटरस्टिशियम और स्मॉल पोर्शन होता है ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस। ये फोर टू सिक्स परसेंट होता है, ये ninety four to ninety six percent होता है। तो इसमें हमको क्या क्या पता होना चाहिए जो ट्यूबुलर इंटरस्टिशियम में, इसमें आपका एक प्रॉब्लम हो सकती है, मेन फंक्शन रिजॉर्प्शन और एक्सक्रीशन होता है। यदि आपके ट्रांसपोर्ट हैं उनमें प्रॉब्लम आती है तो आपका ट्यूबुल के अंदर ही प्रॉब्लम मानी जाएगी, उसी कारण आपका Kidney Injury हो सकती है। एटीपीएस पंप, को ट्रांसपोर्टर, ठीक है। आपका जो एंडोटॉक्सिन होते हैं, एक्जोटॉक्सिन होते हैं। एक्जोटॉक्सिन कौन से कौन से होते हैं दोस्तों, फॉर एग्जांपल मैं आपको समझाता हूँ। सेकंड वाला आपका ट्यूबुल, ट्यूबुल में दोस्तों क्या हो सकता है, एक आपका नेफ्रोटॉक्सिन्स, नेफ्रोटॉक्सिन में आपका एक्सोजीनस हो सकते हैं, एंडो हो सकते हैं। एक्सो में आपके कौन से कौन से आते हैं दोस्तों, जो कॉन्ट्रास्ट हम यूज़ करते हैं वो आपका एक्सोजीनस होता है, आइडोने आइडोनेटेड कॉन्ट्रास्ट, ठीक है। और जो एंडोजीनस है उसमें आपका जैसे हीमोलाइसिस, हीमोलाइसिस की वजह से हीम बनता है आपका, रैबडोमायोलाइसिस, ठीक है, ये आपके नेफ्रोटॉक्सिन होते हैं। उसके बाद आपका इस्चीमिया हो सकता है इसके अंदर, और आपका इन्फेक्शन हो सकता है। तो ये तीन चीज़ें हमको इसके अंदर पता, पता होना चाहिए। पेरिनल कॉज हम बता चुके थे। सेकंड आपका रीनल के अंदर फर्स्ट था आपका ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस और सेकंड था आपका ट्यूबवेल, ठीक है, ये आपका रीनल के अंदर आता है। और लास्ट आता है आपका दोस्तों पोस्ट रीनल। पोस्ट रीनल में देखिए दोस्तों क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है, आपका बाईलैटरल यूरेट्रिक ऑब्स्ट्रक्शन हो सकता है, यूनिलैटरल यूरेट्रिक ऑब्स्ट्रक्शन हो सकता है, ब्लैडर आउटलेट ऑब्स्ट्रक्शन हो सकता है, ठीक है, ये आपके कॉज आते हैं पोस्ट रीनल के अंदर। तो ये मेन मेन आपके फीचर है। हम नेक्स्ट पार्ट में चलते हैं अपनी वीडियो के, वो आता है आपका Approach to C K I. Approach to C K I में दोस्तों हमें ये पता है कि कोई पेशेंट यदि हमारे पास आता है तो हमें उसको कैसे प्रोसीड करना है कि यदि वो स्टेबल है स्टेबल है उसके अकॉर्डिंग। तो पहला जो Approach आता है वो आता है आपका, सबसे पहले हम करते हैं उसका यूएसजी। यूएसजी में यदि आपका कलेक्टिंग सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम होती है तो मतलब आपका पोस्ट रीनल कॉज है। यदि नॉर्मल है तो मतलब एक्सक्लूड हो गया ये वाला, ये नॉर्मल है तो मतलब दो बच गए, प्रीरिनल और रीनल। इसके अंदर हम कैसे डिफ्रेंशिएट करते हैं, जो पैथोफिजियोलॉजी होता है इसके अंदर जो रास मैकेनिज्म एक्टिवेट होता है प्रीरिनल के अंदर, इसके अंदर किडनी के अंदर ही प्रॉब्लम होती है नहीं होगा, तो इसकी वजह से क्या होगा कि आपका सोडियम और वाटर रीअब्जॉर्प्शन होगा, यहाँ पर नहीं होगा। तो इसकी वजह से क्या होगा, यूरिया आपका बहुत ज़्यादा अमाउंट में रीअब्जॉर्ब हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर किडनी में प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पर पहले प्रॉब्लम है। यदि किडनी के अंदर कम ब्लड कम ब्लड जाएगा तो वहाँ से ये ज़्यादा रीअब्जॉर्ब कर लेगा। तो यहाँ का मेन इसका डिफरेंशियल पॉइंट होता है यूरिया क्रिएटिनिन का रेशियो। इसके अंदर more than twenty is to one होता है, इसके अंदर less than twelve is to one होता है। यूरिन ऑस्मोलिटी इसमें ज़्यादा रहेगी क्योंकि इसमें किडनी काम कर रही है, इसके अंदर नहीं रहेगी, डाइल्यूट जाएगा जैसे जैसा आ रहा है वैसा ही ज़्यादा मॉडिफिकेशन के बिना जाता है, ठीक है। सोडियम सोडियम रीअब्जॉर्ब कर लेगा तो यूरिन के अंदर कम जाएगा, इसके अंदर रीअब्जॉर्ब नहीं कर पाएगा, ज़्यादा जाएगा, ठीक है। और आपका फ्रैक्शनल एक्सक्रीशन इसके अंदर कम, इसके अंदर ज़्यादा, टू द पॉइंट है। और इसके अंदर एक चीज़ पता होना चाहिए आपको कि जो कुछ मार्कर होते हैं Acute Kidney Injury के, वो स्पेसिफिक होते हैं आपके किसके लिए होते हैं, रीनल के लिए। पर रीनल के लिए आपके ये मार्कर यूज नहीं होते हैं। रीनल के लिए कौन से कौन से डाटा क्वेश्चन आ सकता है, एक तो नगाल होता है न्यूट्रोफिलिक जिलेटिनेज एसोसिएटेड लाइपोकैल्सिन, एक आपका क्लैम वन और एक इंटरल्यूकिन एटीन, ठीक है। ये आपके हम डिफरेंशिएट करने के लिए यूज़ करते हैं कि कौन सा रीनल है कौन सा प्रीरिनल है। तो मतलब हमें एक बार फिर से आपको रिवाइज कर देता हूँ कि पहले हमसे पहले यूएसजी करते हैं, यूएसजी करने के बाद यदि हमें मिलता है ये तो पोस्ट रीनल कॉज है, यदि कलेक्टिंग सिस्टम डिफेक्ट दिखता है, यदि नहीं है तो दो हैं, इन दोनों में डिफरेंशिएट करने के लिए तीन चार पॉइंट ये हैं जो हमने डिस्कस किए। और लास्ट आता है दोस्तों मैनेजमेंट, जो ये लास्ट पॉइंट है मैनेजमेंट। मैनेजमेंट में दोस्तों क्या होता है, दो टाइप की होता है, एक तो इमरजेंसी के अंदर, एक स्टेबल। इमरजेंसी के अंदर हम क्या करते हैं, first line dialysis support most common होता है। इंडिकेशन, इंडिकेशन क्या होगा, यदि उसका सीरम क्रिएटिनिन यूरेमिक फीचर है उसके अंदर देखने को मिल रही है अपने serious, urea more than hundred, creatinine more than seven, refractory pulmonary oedema, ठीक है। ये आपके कुछ आपके रिफ्रैक्टरी पीएच में लेस देन सेवन पॉइंट टू जीरो, ठीक है। मेन मेन आपको याद रखने हैं urea, creatinine, serious uraemic feature, ठीक है, और इंजेस्टेबल डायलिसिस टॉक्सिन जैसे methanol, lithium, salicylate, polyethylene glycol. ये पॉइंट आपको इंडिकेशन है डायलिसिस किसके अंदर, Acute Kidney Injury के अंदर। यदि पेशेंट आपको स्टेबल आता है तो उसको हम लास्ट करेंगे, इसको क्या प्रॉब्लम क्या है। यदि पोस्ट रीनल कॉज है तो हम उसको सर्जिकल रिलीफ करेंगे ऑब्स्ट्रक्शन से। यदि प्रीरिनल को केस है तो हम मतलब वॉल्यूम फ्लूइड कम है, वॉल्यूम कम है तो फ्लूइड चैलेंज, फ्लूइड चढ़ाएंगे उसको, मतलब हम क्रिस्टलोइड नॉर्मली इन्फ्यूज़ करते हैं। और यदि रीनल है तो रीनल में भी हमें कैसे पता चलेगा कि ट्यूबुलर इंटरस्टिशियल है या ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस है, प्रोटीन्यूरिया, हिमेचूरिया और कास्ट से। इसके अंदर आरबीसी कास्ट मिलता है अपने को, इसको ग्रेनुलर मिलता है, इसके अंदर हिमेचूरिया डिस्मॉर्फिक मिलती है, इसके एब्सेंट होती है। प्रोटीन्यूरिया इसके less than two gram per day, इसका more than two gram per day, ठीक है। और इसको हम जो नॉर्मल इसका वो है कि आपका मेन जो ट्यूबुलर इंटरस्टिशियल और ग्लोमेरुलर नेफ्राइटिस है उसके जो नॉर्मल ट्रीटमेंट करते हैं हम, जितने उसकी कंडीशन है, जैसे इसके अंदर ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस के अंदर मान लीजिए कि पीएसजीएन टाइप का कोई नेफ्राइटिस है, उसके हम जो ट्रीटमेंट करते हैं वो करेंगे। इसके अंदर भी ऐसा ही है, टॉक्सिन है तो हम डायलिसिस से करेंगे, यदि कुछ इसीमिया है तो वो फुल वॉल्यूम चढ़ा के हम उसको स्टेबल करते हैं, मतलब उसे ठीक करते हैं, ठीक है। ये हम मैंने अलग से लिख रखे हैं कि जो ट्यूबुलर इंटरस्टिशियल डिसऑर्डर हैं उसको फर्दर डिवाइड कर सकते हैं इनको इतना डिटेल में भी हम, लेकिन बेसिक बेसिक आपको पता होना चाहिए, लेकिन लास्ट हम ये कर लेते हैं, लास्ट थोड़ा दो तीन एक दो मिनट का बचा है कि ट्यूबुलर इंटरस्टिशियल डिसऑर्डर है, इन दोनों को डिसऑर्डर हम डिफ्रेंशिएट कर लिया। उसके बाद हम इनकी इसके अंदर दो हो सकते हैं, एक तो ट्यूबुल के अंदर, एक इंटरस्टिशियल के अंदर। ये आपका सीवियर होता है, ये माइल्ड होता है। इसके अंदर कास्ट मडी ब्राउन होता है, इसके अंदर इसे फिलिया, इसे फिलिया यूरिया ही बोलते हैं। इसके अंदर कोज, बहुत सारे कोज हैं। इसके अंदर ड्रग इंड्यूस्ड मेनली कोज होता है। अंडरलाइनिंग कोज, इसमें हम ट्रीटमेंट क्या करते हैं, अंडरलाइनिंग कोज है उसको ट्रीटमेंट करेंगे, इसका हम जो हम ड्रग दे रहे हैं उसको बंद कर देंगे। रिकवरी भी इन दोनों की अच्छी है और प्रोग्नोसिस इसकी फेवरेबल इसकी गुड है, ठीक है। तो इस तरीके से हम जितने भी इसके मैनेजमेंट है, पहले हम मैनेजमेंट कर सकते हैं। तो इस वीडियो के अंदर हम दोस्तों ए के आई बी सी के आई कैसे डिफरेंस करेंगे वो डिस्कस किया, क्राइटेरिया डिस्कस किए, इटियोलॉजी डिस्कस की, Approach to A K I discuss की और मैनेजमेंट डिस्कस की, ठीक है। तो दोस्तों इससे मुझे लगता है कि ये बहुत बड़ा टॉपिक और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका नेफ्रोलॉजी के अंदर। इसको हम बहुत कम टाइम के अंदर डिस्कस, डिस्कस करने की कोशिश की है। जैसे यदि आप इन चीज़ों के बार इनको याद रखते हो ना, तो आपके 90% से ज़्यादा क्वेश्चन आपके सोल्व होंगे। आप एमसीक्यू ट्राई कर सकते हैं इसके, इनको वीडियो देखने के बाद आप अपने जो क्वेश्चन आते हैं एमबी के अंदर, यूनिवर्सिटी के अंदर, वो चेक कर सकते हैं। इसी से आप लॉन्ग क्वेश्चन देखने को मिलेगा आपको, वो आप आराम से लिख दोगे यदि इनको इधर समझते हो। तो देखने के लिए धन्यवाद, और ये आपको वीडियो पसंद आए तो आप सब्सक्राइब और लाइक बिल्कुल करना, इससे यार मेरे को नेक्स्ट वीडियो बनाने में अलग ही एनर्जी मिलेगी। तो थैंक यू, बाय।